जय गुरुदेव। सबका ध्यान बढ़िया हुआ? Good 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 good. अच्छा, आप में से कितने लोग अभी चाँद देख पा रहे हैं? उन्होंने चाँद देखा आज अभी? हाँ, सुमित जी तो ऊपर ही बैठे हैं। कितना सुंदर लग रहा है चाँद, है ना? सुमित जी जरा दिखाइए चाँद। गुड गुड गुड, बहुत बढ़िया। अच्छा, आज जो है वो Buddha Poornima है ना, माने भगवान बुद्ध का ये पूर्णिमा है। तो इसमें बुद्ध के लाइफ के तीन बहुत ही महत्वपूर्ण घटनाएँ आज के दिन हुई हैं। पहला, उनका जन्म, आज ही के दिन वो जन्म लिए, पूर्णिमा, वैशाख पूर्णिमा के दिन, है ना। करीब, मुझे इतिहास ठीक से पता नहीं, बट मुझे लगता है करीब करीब 2623 साल पहले, हाँ, वो दुनिया में आए थे। तो इतना साल पहले उनका जन्म हुआ। फिर उनको जो बुद्धत्व मिला, हाँ, उनको जो ज्ञान की प्राप्ति हुई, वो भी वैशाख पूर्णिमा के दिन हुई। तीसरी बात, उनका निर्वाण दिवस जो है वो भी वैशाख पूर्णिमा के दिन ही है, है ना। तो कहते हैं कि हमारे अंदर में भी एक छोटा बुद्ध है। छोटा बुद्ध माने जब बुद्ध बुद्ध नहीं बने थे तब वो क्या थे? उसका नाम सिद्धार्थ, है ना। तो हमारे अंदर में भी सिद्धार्थ है। सिद्धार्थ क्या बोलता है, क्या कहता है कि ये सब दुनिया जो है वो दुख भरा है, आ, सब दुख से ही आ, वो है, मुझे इस दुनिया में नहीं जीना, मुझे ये दुनिया नहीं चाहिए। लेकिन जब उनको ज्ञान प्राप्त होता है तब तब वो मौन हो जाते हैं, हाँ, फिर कुछ नहीं बोलते। फिर सभी लोग आकर के बहुत सारे देवी देवता उनसे प्रार्थना करते हैं कि आप प्लीज कुछ बोलो। बोले नहीं, कोई जरूरत नहीं है। देखो, जो लोग जानते हैं उनको बताने का जरूरत नहीं है, और जो नहीं जानते हैं उनको मेरे बताने से भी क्या होने वाला है, है ना। तो ये यूजलेस है, इसलिए मुझे कुछ बोलना नहीं। लेकिन फिर देवी देवताओं ने, सभी एंजल्स ने एक युक्ति लगाई। उनसे कहा कि ठीक है, आप जो कह रहे हैं हम लोग मानते हैं, हाँ, सब लोग इसी में अपने जीवन में आपाधापी में सब फंसे हुए, बट कुछ तो हैं जो बॉर्डर पे हैं, है ना? वो पूरी तरह से जानते भी नहीं हैं और पूरी तरह से अज्ञानी भी नहीं है। तो आप कृपया करके उन बॉर्डर वाले लोगों के लिए बोलिए, उनके लिए ज्ञान का प्रवचन करिए। तब वो फिर तय करते हैं ठीक है बोलेंगे, और फिर वो आज से सात दिन बाद, है ना, सात दिन बाद फिर वो जाकर के उन्होंने ज्ञान देना आरंभ किया। और उन्होंने पहला ज्ञान कहाँ दिया आपको पता ही है। उनको पहले, सबसे पहले उनको ज्ञान प्राप्ति कहाँ हुई वो स्थान भी आप जानते ही हैं, बाकी सब कहानी आप जानते ही हैं। बट जब उन्होंने बोलना शुरू किया, है ना, तो उन्होंने क्या बोला, उनका जो पहला स्टेटमेंट था, जो पहला ज्ञान का उनके मुख से वाक्य निकला, वो ये था कि एवरीथिंग is nothing, सब कुछ कुछ नहीं है, है मतलब कुछ भी नहीं है इस दुनिया में, सब कुछ क्या है, कुछ नहीं है। तो इसको हम कैसे समझ सकते हैं? आज के स्तर पे आप देखो, आज इस समय में, वर्तमान समय में आप पीछे पलट करके देखो, 20 साल 30 साल पहले का जो जीवन था वो क्या है, है ना। अभी आज लगता है अरे वो तो सपना की तरह था, है ना। क्लास 10 का एग्जाम देना कितना बड़ा भारी मुसीबत था। हाँ, फिर ये हमारे जीवन में ये हो जाए वो हो जाए, और वो सब अभी पलट करके देखो तो वो सब एक सपने की भांति प्रतीत होता है, यानी कुछ भी नहीं है, वो सब एक सपने की भांति था और ये सब खत्म हो गया। हाँ, अभी सब शून्य है। हाँ, एवरीथिंग is nothing now. तो ये आज का Buddha Poornima पर हमें विचार करने का एक बढ़िया दिन है। ध्यान के बाद में थोड़ा चिंतन करें, थोड़ा मनन करें, है ना। गुरुदेव के साथ में रोज ध्यान करिए, हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा जितनी हम सेवा अभी बैठ के कर सकते हैं वो हम सेवा जरूर करें। आप सबके व्हाट्सएप ग्रुप पर हम लोगों ने वो लिंक भेजा हुआ है, जिनको नहीं है वो आप प्लीज़ हमसे ले लीजिए। हमारे फेसबुक पे है, ट्विटर पे है, हाँ, सब जगह वो है। उस लिंक को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फॉरवर्ड करिए। अपना व्हाट्सएप स्टेटस बना के रखिए उसको 9 तारीख तक के लिए, है ना। और सब लोगों को इंस्पायर करिए कि वो लोग भी सुदर्शन क्रिया सीखें और इस ज्ञान में आएं। हाँ, यही आज हम आपसे कहना चाहते हैं।